नमस्कार दोस्तों, मैं Ankur Chaudhary और आप देख रहे हैं Krishi ki Baat यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो का थंबनेल देखकर आपको पता ही चल गया होगा कि आज की वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपनी धान की फसल में कल्लों की संख्या को किस प्रकार बढ़ाएँ और साथ के साथ जो उसमें पत्ती लपेटा रोग और जो उनके अंडे होते हैं उनको भी किस प्रकार नष्ट करें जिससे रोगों का प्रकोप भी कम दिखाई दे। इसमें आपका कोई खर्च भी नहीं आता है, इसको आप बिल्कुल ही घर में घर पर फ्री में कर सकते हो और अपनी धान की पैदावार को बढ़ा सकते हो। और इसके साथ ही जो इसमें लगने वाले रोग हैं और कीट हैं उनसे भी आप छुटकारा पा सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे सबसे पहले। तो दोस्तों, धान की रोपाई के बाद खेत की सतह जो है आपका बिल्कुल ही कठोर हो जाती है, जिससे वायु संचार रुक जाता है और मिट्टी भी पौधों को चारों तरफ से जकड़ लेती है, जिससे होता क्या है कि जो पौधे जो होते हैं उनके किल्ले बनने की संभावना बहुत ही कम हो जाती है। उतने किल्ले नहीं बन पाते हैं जितने किल्ले बनने की संभावना होती है, क्योंकि मिट्टी पौधे के चारों तरफ से जकड़ी हुई होती है और पानी के ऊपर बहुत ही एक काई की परत जम जाती है, जिससे वो भी वायु संचार बन कम हो जाता है और जो हम फर्टिलाइज़र देते हैं वो अच्छी प्रकार से मिट्टी में नहीं मिल पाता है। तो हमें इन्हीं परतों को तोड़ना होता है और मिट्टी को हल्का सा घोल बनाना पड़ता है, जिससे कि वायु संचार बढ़े और पोषक तत्व अच्छी प्रकार से मिट्टी में बैठ जाएं और जड़ों को पूर्ण रूप से मिलते रहें। तो दोस्तों, यह विधि बहुत ही पुरानी है और इसको पहले किसान भाई पैरों द्वारा करते थे, लेकिन जब से धान की रोपाई का प्रारंभ हुआ है, जब से धान की नर्सरी तैयार करके पौधे की रोपाई की विधि अपनाई गई है, जब से इस विधि को किसान बहुत ही अच्छे प्रकार से कर रहे हैं और बहुत ही अच्छा लाभ भी ले रहे हैं। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले आपको आवश्यकता होती है एक बल्ली की या एक लकड़ी के टुकड़े की, जिसका वजन इतना होना चाहिए कि जो आपके पौधे को मोड़ दे, और कंडीशन ये होनी चाहिए कि पौधे आपकी इस लकड़ी का वजन सहन कर सके। और इसको लेकर आप अपने खेत में पाटा लगा दें, जिससे पौधा मुड़ता है, पौधे में एक हल्का सा झटका लगता है और उसकी जो जड़ें होती हैं वे अच्छी प्रकार थोड़ा सा हिल जाती हैं। हिलने के बाद में वे जो नई रूपांतरित जड़ें होती हैं और उनमें से किल्ले जो है नए किल्ले बनने इस प्रारंभ हो जाते हैं। तो जब दोस्तों आप अपने खेत में पाटा लगाते हैं तो उस समय खेत में पानी भरा होना बहुत ही आवश्यक है। खाली खेत में इसको पाटा ना लगाएं, खेत में हल्का पानी हो जब भी इसका प्रयोग करें। और पौधों की जड़ें पूर्ण रूप से पकड़ी हुई होनी चाहिए, यानी कि पौधा मिट्टी में उसका जो किला है वो पूर्ण रूप से बना होना चाहिए जब भी आप इसका प्रयोग करें। यानी रोपाई के आप 20 से 25 दिन बाद इसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इस समय पौधे की जड़ें पूरी मजबूत हो जाती हैं और पौधा कठोर हो जाता है, यानी कि मोड़ को सहन करने की संभावना उसकी पूरी रहती है।
तो दोस्तों, जब आप धान में पाटा लगाते हैं तो धान का पौधा मुड़ जाता है, मुड़ जाता है और उसकी जड़ों में कुछ झटका लगता है, तो नई जड़ें उसी के साथ रूपांतरित होती हैं और जो नई जड़ें रूपांतरित होती है उनमें से आपका जो है किल्ले जो है नए किल्ले बनना प्रारंभ हो जाते हैं। तो जब पौधा हिलता है तो जड़ें दोबारा से एक्टिव होती हैं, दोबारा से जो है संचार करती हैं और संचार करने के साथ साथ नए किल्लों का विकास होने लगता है। तो इसी के साथ किल्ले ज़्यादा होते हैं, उत्पादन भी ज़्यादा बढ़ता है। दूसरी बात, जब आप पाटा लगाते हैं तो पौधा जब मुड़ता है तो उसमें जो कीट पतंगे लगे हुए होते हैं, जैसे पत्ती लपेटा कीट होता है और उसके जो अंडे होते हैं, वे जब पौधा मुड़ता है और मुड़ने से एकदम से जो पानी के बहाव से ऊपर जाता है तो वह पौधे से झटक के नीचे गिर जाते हैं और जिससे वह नष्ट हो जाते हैं। तो इसमें कीटों का भी प्रकोप बहुत ही कम हो जाता है। तो दोस्तों, पाटा लगाने से जड़ें भी बहुत ही काफ़ी मजबूत हो जाती हैं, जिससे पौधा बहुत ही कम गिरता है, क्योंकि ज़्यादा जड़ें होने से पौधे का गिरना कम हो जाता है, तो पौधा भी बहुत कम गिरता है। तो दोस्तों, इस विधि के द्वारा आप अपने धान में कल्लों की संख्या बढ़ा सकते हो। जब कल्लों की संख्या बढ़ेगी तो आपका उत्पादन भी ज़्यादा होगा। इसी के साथ साथ आप कीट जो हमारी धान की फसल में लग जाते हैं उनको भी नष्ट कर सकते हो, जिससे दवाइयों का खर्चा भी कम हो जाता है। और यह बिल्कुल आप अपने आप कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में ही कर सकते हो। तो आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ जय जवान जय किसान।